नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ हम एक बार फिर हाजिर हैं। दोस्तों, सुबह खाली पेट थोड़ा सा गुड़ खाकर गर्म पानी के क्या क्या फायदे होते हैं वो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, स्वाद में मीठा और तासीर में गर्म गुड़ बहुत सारे पोषक तत्वों से भरा हुआ होता है, जिसका सेवन शरीर के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। आयुर्वेद के अनुसार रोजाना खाली पेट गुड़ खाकर एक गिलास गर्म पानी पीने से पेट में गैस, पेट दर्द, कब्ज, एसिडिटी आदि समस्याएँ दूर हो जाती हैं। दोस्तों, पुराने समय में लोग मीठे गुड़ का सेवन किया करते थे, लेकिन चीनी का उत्पादन होने के बाद लोग चीनी का इस्तेमाल ज़्यादा करने लगे हैं। काफ़ी लोग गुड़ भूलते जा रहे हैं, लेकिन आज हम आपको गुड़ के ऐसे फायदे बताने वाले हैं जिसको जानने के बाद आप अपनी डाइट में गुड़ को जरूर शामिल करेंगे। तो चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि इसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। दोस्तों, खराब खान-पान की वजह से खून में गंदगी जमा हो जाती है, जिसकी वजह से शरीर को कई सारी बीमारियों का और समस्याओं का सामना करना पड़ता है। ऐसे में दोस्तों, आप रोजाना सुबह एक टुकड़ा गुड़ खाने के बाद हल्का गर्म गुनगुना पानी पिएंगे तो इससे आपका खून काफ़ी हद तक साफ हो जाएगा और खून से सारी गंदगी दूर हो जाएगी। दोस्तों, काफ़ी लोगों को जोड़ों और घुटनों के दर्द का सामना करना पड़ता है। इस परेशानी से बचने के लिए गुड़ और गर्म पानी का सेवन आप लोग कर सकते हैं। इससे आपके घुटनों के दर्द और जोड़ों के दर्द से आप छुटकारा पा लेंगे। दोस्तों, गुड़ में बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। अगर आपको पेट संबंधित समस्याओं का सामना करना पड़ता है तो आप गुड़ का सेवन करें। इससे कब्ज, गैस और एसिडिटी की समस्या नहीं होती है। आप खाने के बाद एक टुकड़े गुड़ का सेवन करेंगे तो पेट से संबंधित बहुत सारी समस्याएँ दूर हो जाएँगी। दोस्तों, जिन लोगों के शरीर में खून या फिर आयरन की कमी होती है वो रोजाना गुड़ को सुबह के समय जरूर खाएँ। इसमें भरपूर मात्रा में आयरन पाया जाता है, जो कि खून की कमी को और आयरन की कमी को दूर करता है। दोस्तों, अगर आप मोटापे से परेशान हैं तो गुड़ आपके लिए बहुत बेनिफिशियल साबित हो सकता है, क्योंकि दोस्तों गुड़ में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो शरीर की चर्बी को कम करने का काम करते हैं। अगर शक्कर की जगह पर आप गुड़ का सेवन करेंगे तो इससे आपका वजन कंट्रोल में रहेगा। दोस्तों, गुड़ में अधिक मात्रा में प्रतिरोधक तत्व पाए जाते हैं। यह रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाने का काम करते हैं। गुड़ का इस्तेमाल कई तरह की सिरप और दवाओं को बनाने के लिए भी किया जाता है। दोस्तों, श्वसन संबंधित रोगों के लिए गुड़ बहुत ही बेनिफिशियल होता है। रोजाना गुड़ और उसके बाद हल्का गर्म गुनगुना पानी पीने से ब्रोंकाइटिस और अस्थमा जैसे रोगों से बचाव हो जाता है और ब्रोंकाइटिस और अस्थमा जैसे रोग आपको छू नहीं पाते।
तो दोस्तों, देखा आपने, ये थे लाजवाब फायदे गुड़ खाकर हल्का गर्म गुनगुना पानी पीने से होने वाले फायदों के बारे में जानकारी। तो दोस्तों, यही थी हमारी आज की वीडियो जानकारी जो होती है यहीं समाप्त। उम्मीद करता हूँ वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। धन्यवाद दोस्तों।